नमस्कार दोस्तों, आपको तो पता ही होगा myanmar का जो तख्ता पलट किया गया था फर्स्ट ऑफ फरवरी को, उसके ऊपर कई सारे वीडियोस बन चुके हैं, लेकिन उसका एक जो बहुत बड़ा इंपैक्ट हुआ है वो अब भारत के ऊपर देखने को मिल रहा है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वो हमारा बॉर्डर कंट्री है। कई सारे जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं वो myanmar के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, तो अगर myanmar में कोई दिक्कत होगा, वहां के लोगों पर प्रताड़ना की जाएगी, तो वो लोग क्या करेंगे, अल्टीमेटली हमारे देश के अंदर जो है शरण लेने की कोशिश करेंगे, रेफ्यूजी लेने की कोशिश करेंगे। तो यहां पर भारत के अंदर उसका क्या परिणाम देखने को मिल रहा है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, यूनियन गवर्नमेंट है और जो बॉर्डर के स्टेट्स हैं हमारे, जैसे कि स्पेशली मिजोरम हो गया, वो यहां पर दोनों के बीच में कुछ और प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं चाहती कि रेफ्यूजी दिया जाए, यहां पर उनको एंट्री दी जाए भारत के अंदर, लेकिन जो स्टेट गवर्नमेंट है उनका कुछ और मत है। यहां पर आप लगातार कई सारे आर्टिकल्स देख सकते हो। Mizoram government seeks to help Myanmar refugees as centre pushes for strict action to stop influx. यहां पर भी आप देख पाओगे Rohingya refugee issue must be seen through humanitarian angle. तो ये पूरा मामला है क्या एग्जैक्टली? जब हम रेफ्यूजी की बात करते हैं तो किस आधार पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो यूएन का कौन सा कन्वेंशन है जिसको लेकर यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट कह रहा है कि यहां पर हमें refugees को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। स्टेट गवर्नमेंट का क्या तर्क है, वो लोग क्यों एक्सेप्ट करना चाहते हैं? हर एक सवाल का जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता होगा कि यूपीएससी का नोटिफिकेशन आ चुका है, आप अपनी प्रिपरेशन अगर 2021 Prelims के लिए करना चाहते हैं, 2022 के लिए करना चाहते हैं, बहुत ही अच्छा मौका है कि study iq का जो यूपीएससी कोर्स है आप उसको ले सकते हैं, जहां पर आपको कॉम्प्रीहेंसिव वे में जितनी भी चीजें हैं, मटेरियल्स हैं, एक जगह उपलब्ध करा दी जाएंगी। चलिए यहां पर आप देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। तो फर्स्ट ऑफ फरवरी को जैसा कि पता होगा तख्ता पलट किया गया था, अ, myanmar के अंदर। तो जो मिजोरम है, जो मिजोरम राज्य है, मैं आपको मैप में दिखा देता हूं, ये, ये आप देख सकते हो, ये myanmar का मैप है और ये जो बॉर्डर का हमारा एरिया, ये जो वाला आप देख रहे हो, ये मिजोरम का पूरा आता है, उसके ऊपर मणिपुर आता है, फिर नागालैंड आता है। तो ये सारे जो राज्य हैं वो बॉर्डर शेयर करते हैं। त्रिपुरा नहीं करता, याद रखना, त्रिपुरा जो है वो बांग्लादेश के साथ बॉर्डर शेयर करता है, क्योंकि ये वाला भी जो आप एरिया देख रहे हो नीचे, ये आपका बांग्लादेश का ही एरिया है, ये वाले जो जितने भी एरियाज हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ है कि मिजोरम चाहता है कि ह्यूमैनिटेरियन एंगल से देखते हुए भारत को जो है वो इन लोगों को शरण देना चाहिए, मतलब कि उनको एंट्री देनी चाहिए। और करीब बताया जा रहा है कि हजार से ज्यादा लोग, एटलीस्ट थाउजेंड लोग तो ऐसे हैं जो myanmar के जो चिन स्टेट है, यहां पर आपको स्टेट्स भी दिखा सकता हूं मैं, आप देखिए ये वाला जो स्टेट है जो बॉर्डर शेयर करता है ये चिन स्टेट है, ठीक है, और जो चिन एथनिसिटी के लोग हैं वो वहां पर रहते हैं ज्यादातर। और नीचे वाला याद रखिएगा ये रखाइन स्टेट है, ये वही वाला है जहां पर rohingya crisis हुआ था, तो इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा। तो यहां से जो चिन स्टेट है यहां से एटलीस्ट हजार से ज्यादा लोग तो आई हैं, ऑफिशियल जो बताया जा रहा है, मतलब कि जो आंकड़ा वगैरह स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया है, इसकी संख्या और कहीं ज्यादा हो सकती है। तो यहां पर जो मिजोरम गवर्नमेंट है वो फेवर कर रही है, वो कह रही है कि जो चिन एथनिसिटी, अब देखिएगा मिजोरम का भी एक अलग तर्क है, क्योंकि जो मिजोरम है यहाँ पर, ये जो मिजोरम स्टेट है हमारा, इन यहाँ पर जो मेजॉरिटी है वो चिन एथनिसिटी के हैं, उन्हीं से बिलोंग करते हैं। तो वो लोग चाहते हैं कि क्योंकि ये अपने ही लोग हैं, इनको यहाँ पर एंट्री दी जाए। लेकिन जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उनका ये कहना है कि जो भारत है वो अभी भी सिग्नेटरी नहीं है। ध्यान रखिएगा, भारत सिग्नेटरी नहीं है 1951 का जो यूएन का कन्वेंशन है। ये जो 1951 का कन्वेंशन है ये रिलेट करता है स्टेटस ऑफ refugees, मतलब कि जब यहां पर refugees वगैरह कौन से देश एक्सेप्ट कर सकते हैं, अगर आप सिग्नेटरी हो तो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। 1967 में एक प्रोटोकॉल भी आया था। ये सारी चीजें, ये जो कन्वेंशन और प्रोटोकॉल है इसकी चर्चा मैं एंड में करूंगा ताकि आपको इसके बारे में और क्लैरिटी हो जाए। लेकिन अभी के लिए याद रखना कि हमारा जो देश है वो इन दोनों कन्वेंशन और प्रोटोकॉल दोनों का सिग्नेटरी नहीं है और इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट कह रही है कि आप इसको एक्सेप्ट मत करिए। लेकिन मिजोरम गवर्नमेंट कह रही है कि नहीं, ये तो अपने ही टाइप लोग हैं और इन्हें हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। तो यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये जो refugees हैं myanmar myanmar की तरफ से, वो कब से स्टार्ट किए आना। तो करीब एक महीने के बाद यहां पर जैसे जैसे उधर लोगों के ऊपर प्रताड़ना बढ़ती गई, जो उनकी मिलिट्री है उनके ऊपर अत्याचार करते गई, तो एक महीने के बाद ये देखने को मिला कि कुछ जो पुलिसमैन है, जी हां, जो myanmar की मिलिट्री के अंदर पुलिसमैन है और जो फायर डिपार्टमेंट से रिलेट वगैरह करते हैं, फायर सर्विस डिपार्टमेंट से, वो लोग क्या किए, उन्होंने सिविल रेसिस्टेंस मूवमेंट को ज्वाइन कर लिया। मतलब पुलिस को भी लगा कि ये जो myanmar की मिलिट्री है वो गलत कर रही है, तो वो एक तरह से सिविल रेसिस्टेंस मूवमेंट के अंदर शामिल हो गए। लेकिन यहां पर ऑब्वियस सी बात है मिलिट्री को यह पसंद नहीं आएगा, तो इन्होंने इन लोगों के ऊपर और अत्याचार कर दिया। तो करीब एक महीने के बाद करीब तीन पुलिस पर्सनेल जो हैं वो क्रॉस कर जाते हैं और यहां पर myanmar के जो डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर आ जाते हैं। और धीरे धीरे विद इन फ्यू वीक्स के अंदर यहां पर 400 से ज्यादा लोगों की संख्या बढ़ गई और वो इसके अंदर आ गए। और यहां पर आप देख सकते हो जो मिजोरम का स्टेट डिपार्टमेंट है, होम डिपार्टमेंट है, उन्होंने कहा है कि ज्यादातर जो मिजोरम के अंदर लोग आए हैं असाइलम लेने के लिए वो myanmar के पुलिस और फायर सर्विस डिपार्टमेंट से ही हैं। तो आप समझ सकते हो कि ये पूरा सिचुएशन किस तरफ जा रहा है। इसके अलावा यहां पर जो myanmar के नेशनल्स हैं वो कई सारे, जो मिजोरम का हमारा डिस्ट्रिक्ट है, ये सारे नाम आप देख सकते हो, वहां पर एंटर किए हैं। और यहां पर ज्यादातर एक और याद रखिएगा, एक तियाऊ रिवर है यहां पर, तियाऊ रिवर आप देख पाओ, जैसे ये है जो हमारा, तो ज्यादातर जो हमारा बॉर्डर है इस पर ये तियाऊ रिवर है, तो ये तियाऊ रिवर को क्रॉस कर रहे हैं। तो आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा कि यहां पर तियाऊ रिवर है और मिजोरम का जो बॉर्डर है वो करीब 510 किलोमीटर के आसपास शेयर करता है myanmar के साथ। तो यहां पर एक और क्वेश्चन आता है, क्या ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि मिजोरम की तरफ से, myanmar की तरफ से मिजोरम, मिजोरम के अंदर लोग एंटर कर रहे हैं? ऐसा नहीं है, पिछले कई बार ऐसा देखने को मिला है। 2017-18 में आपको याद होगा जो पूरा रोहिंग्या वाला क्राइसिस हुआ था, अरक्कन आर्मी का क्राइसिस हुआ था। अरक्कन बेसिकली यहां पर क्या है कि ये जो, अ, ये जो आप पूरा राज्य देख रहे हो ना, रखाइन स्टेट, तो अरक्कन मूवमेंट चल रहा है, अरक्कन आर्मी है वहां पर जो myanmar की मिलिट्री के साथ फाइट करती रहती है। वो लोग चाहते हैं कि उनको ऑटोनॉमी, ऑटोनॉमी दी जाए, अलग से यहां पर प्रांत का दर्जा दिया जाए। तो यहां पर उन दोनों के बीच में फाइट चलती रहती है। तो उस समय क्या हुआ था, करीब 1200 से ज्यादा जो बुद्धिस्ट हैं, क्रिश्चियंस हैं, वो आपका मिजोरम के अंदर आ गए थे। और करीब बताया जा रहा था कि एक साल से ज्यादा तक वो ज्यादा तक जो है वो मिजोरम के अंदर ही रुके हुए थे। और सिर्फ यही नहीं, जो चिन, जो चिन एथनिसिटी से बिलोंग करते हैं जो लोग मिजोरम के अंदर करीब 40 साल से ज्यादा से रह रहे हैं। तो इस तरह की छोटे-छोटे इंसिडेंट्स आपको कई बार देखने को मिलेंगे। लेकिन इस बार का जो क्राइसिस है, इस बार एक बड़े मात्रा में जो लोग हैं वो भारत के अंदर आ रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है तख्ता पलट हुआ है मिज-, अ, myanmar के अंदर। और यहां पर सिर्फ ऐसा नहीं है कि मिजोरम पर ही हो रहा है, यहां पर मैं ज्यादातर एग्जाम्पल मिजोरम के साथ ले रहा हूं क्योंकि संख्या ज्यादा होती है मिजोरम की तरफ, लेकिन जो उसके ऊपर वाला राज्य है मणिपुर, वहां पर भी आपको कई सारे जो इन्फ्लक्स हैं वो होते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन यहां पर ये बॉर्डर जो है, मैंने आपको बताया भारत और myanmar के बीच में ये बॉर्डर किस तरह का है, ये भी एक क्वेश्चन आता है ना। अगर सपोज हम बॉर्डर को सिक्योर रखेंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो एंटर नहीं कर पाएंगे। लेकिन आपको समझना है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ जो हमारा बॉर्डर है वहां पर कई जगह आपको जो फेंसेस वगैरह है वो देखने को मिलेंगे, सिक्योरिटी बहुत ज्यादा टाइट रहती है पाकिस्तान बांग्लादेश बॉर्डर के पास। लेकिन ये जो myanmar बॉर्डर के साथ है वहां पर इतना आपको फेंसेस वगैरह चीजें नहीं देखने को मिलेंगे। बेसिकली इसको गार्ड किया जाता है असम राइफल्स के द्वारा, I am sure ये तो पता ही होगा आपको। और वहां पर असम राइफल्स काफी अच्छा काम करती है, एयर टाइट विजिल रखने की कोशिश करती है ताकि वहां से जो लोग हैं वो आ नहीं पाए। लेकिन आपको समझना है, अगर हम टेक्नोलॉजी और ह्यूमन अगर उस पर देखें तो ऑब्वियस सी बात है ह्यूमन बीइंग कितना उस पर निगरानी कर पाएगा, फिर भी कई लोग आ जाते हैं, लेकिन चलो ठीक है, उतना हमें दिक्कत नहीं होती। लेकिन यहां पर कई सारे जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, लोग हैं, उनका मानना है कि नहीं, हमें इसको भी फेंसिंग करनी चाहिए, क्योंकि यहां पर जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप हैं वो भी भारत के अंदर आ जाते हैं। बेसिकली क्या करते हैं, myanmar के अंदर उन्होंने कुछ काम किया, कुछ ऐसी चीजें कही, वो भारत के अंदर आ गए। इवन भारत के अंदर जो कुछ एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप हैं जो बने हुए हैं, जो यहां पर हमला वगैरह करते रहते हैं, वो भारत के अंदर करते हैं और myanmar के अंदर चले जाते हैं। तो इस तरह की चीजें देखने को मिलती हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं, कई सारे लोग हैं जिनका ये मानना है कि नहीं, हमें फेंसिंग नहीं करनी चाहिए। अब उनका भी बात सही है। बेसिकली अगर आप देखोगे जो myanmar और भारत का बॉर्डर है, चाहे नागालैंड हो, मणिपुर हो, कहीं भी, तो यहां पर बहुत सारे क्रॉस बॉर्डर लगातार लोग करते रहते हैं। मतलब कि रोजमर्रा की जिंदगी में क्या है कि करीब 10 किलोमीटर का ऐसा, 16-20 किलोमीटर का एरिया ऐसा है जहां पर जो फैमिलीज हैं वो आपस में बहुत ज्यादा उनके बीच में, मतलब एक ही तरह की फैमिलीज हैं, कुछ फैमिलीज इधर रहती हैं, कुछ इधर रहती हैं, तो एक तरह का वो पूरा अपने आप में ही एक अलग रीजन टाइप का है। तो यहां पर कई लोगों का कहना है कि अगर हम प्रॉपर फेंसिंग कर देंगे तो जो लोगों में एक्सचेंज है, पीपल टू पीपल एक्सचेंज है, वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और ये बहुत ज्यादा गलत होगा। और इनफैक्ट इसी को देखते हुए 2018 में अगर आप देखोगे दोनों देश के बीच में समझौता हुआ था कि करीब 16 किलोमीटर का जो पूरा रेडियस है आपका दोनों साइड की तरफ, दोनों तरफ 16-16 किलोमीटर, यहां पर हम इसको अलाउ कर देंगे कि लोग वहां से इधर आ सकते हैं और इधर से लोग उधर जा सकते हैं। और इसमें करीब 250 विलेजेस आते हैं। बताया जाता है कि तीन, तीन लाख से ज्यादा पीपल रहते हैं 10 किलोमीटर के रेडियस पर, जो india myanmar का बॉर्डर है। तो इसी की वजह से यह भी ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो I hope कि यहां पर काफी हद तक क्लैरिटी मिल गई होगी। लेकिन अब एक लास्ट सवाल आता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उनका क्या स्टैंड है और जो Mizoram Government है उनका क्या स्टैंड है। अभी तक क्या हुआ है, Mizoram Government ने अभी तक क्या किया है रेफ्यूजी को लेकर। तो देखिए, जब ये पूरा इन्फ्लक्स आना स्टार्ट, जो जो आपके refugees वगैरह हैं वो आना स्टार्ट किए थे, तो ह्यूमैनिटेरियन जेस्चर दिखाते हुए Mizoram Government ने यह कहा कि ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ फरवरी को एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी किया गया। जितने भी बॉर्डर एरियाज में जो डिस्ट्रिक्ट हैं, जो डेप्यूटी कमिश्नर्स हैं बॉर्डर एरियाज के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट हैं, उनको एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी कर दिया गया और यह कहा गया कि जो भी लोग एंटर कर रहे हैं आप उनको एंटर करने दीजिए, उनको रिलीफ प्रोवाइड करिए, लेकिन उनका जो पूरा डिटेल है, हर एक चीज, वो कौन से myanmar नेशनल्स हैं, वो क्यों एंटर कर रहे हैं, क्या है, जो भी डिटेल आप उनसे प्रॉपर अच्छे से आइडेंटिफाई करिए और उनकी निगरानी रखते रहिए वो कहां पर जा रहे हैं, ठीक है। ऐसा यहां पर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी कर दिया गया सभी डेप्यूटी कमिश्नर्स को जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में है। और यहां पर गवर्नमेंट का यह कहना था कि जितने भी लोग एंटर कर रहे हैं, अगर उनको थ्रेट टू लाइफ है, ऑब्वियसली बात है जीवन का खतरा है उनको, तो उनको रेफ्यूजी की तरह रखना चाहिए और मेडिकल केयर देना चाहिए, रिलीफ देना चाहिए, रिहेबिलिटेशन करना चाहिए, सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी चाहिए। ऐसा यहां पर जो Mizoram Government है उनका कहना था। लेकिन सिक्स्थ मार्च अब, अब क्या होता है कि ये जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है इसको वापस ले लिया जाता है। क्यों? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट अब बीच में आ जाती है और उनका कहना है कि नहीं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, और क्योंकि अगेन वो वो सेम रीजन है, मैंने आपको बताया था कि जो कन्वेंशन है हम उसके सिग्नेटरी नहीं है। टेंथ ऑफ मार्च को यहां पर जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उन्होंने सभी जो चीफ सेक्रेटरी हैं, जो जो हमारा बॉर्डर स्टेट्स हैं, चाहे मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, सबके साथ ये शेयर करता है, तो उन्हीं को सबको यहां पर जो आपका एक लेटर है वो जारी कर दिया गया और उसमें यह बोला गया कि किसी भी myanmar के लोगों को हमें शरण नहीं देनी है। जी हां, रेफ्यूजी अलाउ नहीं करना है, ऐसा clearly ministry of home affairs की तरफ से ऑर्डर आ गया था। और जो स्टेट गवर्नमेंट, और यह भी बोला गया कि किसी भी राज्य सरकार के पास पावर नहीं है कि फॉरेनर्स को यहां पर हम रेफ्यूजी का स्टेटस दे सकें, मतलब ये ये पावर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, स्टेट गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती। लेकिन ऑब्वियसली बात है, जैसा मैंने आपको बताया कि Mizoram Government जो है वो इससे एकदम नाखुश थी। यहां पर आप देख सकते हो जो राज्यसभा के मेंबर हैं मिजोरम से, उनका यह कहना था कि they are like our family, we share ethnic ties with them, we do not want. उनका यह कहना है कि हम भारत सरकार से यह नहीं चाहते कि उनको पूरा सिटीजनशिप दे दो, एम्प्लॉयमेंट दे दो, लेकिन जब तक उनके जान को खतरा है आप उनको अलाउ करिए, जब तक नॉर्मलसी नहीं आ जाती है myanmar के अंदर तब तक आप उनको अलाउ कर सकते हैं। तो I hope कि अब सारा मुद्दा आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन जाने से पहले 1951 का ये जो रेफ्यूजी कन्वेंशन है ये आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ध्यान रखिएगा ये यूनाइटेड नेशंस का मल्टीलैटरल ट्रीटी है। तो ये किस चीज से रिलेटेड है? यूनाइटेड नेशंस से। ये पहली चीज याद रखना है। इसके अंदर क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो रेफ्यूजी है उसकी डेफिनेशन दी गई है कि रेफ्यूजी हम किसको बोलेंगे, किस वजह से बोलेंगे, और यहां पर रेफ्यूजी अगर भारत के अंदर अगर किसी देश में एंटर करता है उसके राइट्स क्या हैं, राइट्स ऑफ इंडिविजुअल्स क्या है, वो सारी चीजें इस कन्वेंशन के अंदर बताई गई हैं। पहली चीज। दूसरा आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है कि इसका जो कोर प्रिंसिपल है उसको कहते हैं नॉन रिफॉलमेंट, ठीक है। नॉन रिफॉलमेंट का मतलब यह होता है कि एक बार जो रेफ्यूजी है वो आपके देश में एंटर कर गया, फिर आप उसको उस देश में वापस नहीं भेज सकते हो जब तक उस देश के अंदर शांति नहीं आ जाती। फॉर एग्जाम्पल आप रोहिंग्या वाला क्राइसिस लेके देखो, यहां पर बांग्लादेश चाहता है कि जो रोहिंग्यास हैं उनको वापस भेजा जाए myanmar के अंदर, लेकिन यहां पर नॉन रिफॉलमेंट की पॉलिसी है। नॉन रिफॉलमेंट ये कहता है कि आप उनको तब तक नहीं भेज सकते जब तक ये तय ना हो जाए कि उनको जान का खतरा नहीं है। यहां पर रोहिंग्यास का कहना है कि अगर हम वापस जाएंगे तो हमारे हमारी जान जा सकती है। इसके लिए इसी को हम कहते हैं नॉन रिफॉलमेंट, कि आपको आपको वापस नहीं भेजना है। और इसी के साथ साथ क्या किया गया, 1951 में ये वाला कन्वेंशन आया, फिर आगे चलकर 1967 में एक प्रोटोकॉल आ गया, एक और प्रोटोकॉल आ गया, एडिशन हो गया बेसिकली आप कह सकते हो, अमेंडमेंट कहते हैं ना, थोड़ा सा और एडिशन कर दिया गया, मतलब कि यहां पर जो एप्लीकेबिलिटी है refugees की और ज्यादा ब्रॉडर कर दिया गया, बढ़ा दिया गया, जैसे कि ज्योग्राफिकल टाइम लिमिट्स वगैरह कई सारी चीजें लिमिट्स लगा दी गई थी 1951 वाले कन्वेंशन में, उन सारे लिमिट्स को यहां पर हटा दिया जाता है। लेकिन आप याद रखिएगा भारत जो है ना तो 1951 का कन्वेंशन को सिग्नेटरी है और ना ही 1967। जी हां, यहां पर आप अलग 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 सिग्नेटरी भी कर सकते हो, जैसे कि आप देखिए यूएसए, वेनेजुएला, वो 1951 के कन्वेंशन का सिग्नेटरी नहीं है, लेकिन 1967 का जो प्रोटोकॉल है उसका वो सिग्नेटरी है। तो ऐसा भी आप कर सकते हैं। और एक बार आपने सिग्नेटरी कर दिया, आपने साइन कर दिया, रेटिफाई कर लिया अपने देश के अंदर, क्योंकि सिग्नेटरी करने के बाद हमें अपने देश के पार्लियामेंट से भी उसको पास कराना होता है, तब उसको रेटिफिकेशन कहते हैं। सिग्नेटरी और रेटिफिकेशन में यह अंतर है। तो यहां पर अगर आपने रेटिफाई कर दिया तो उसके बाद आपके ऊपर ऑब्लिगेशन आ जाता है कि अगर आपके आसपास पड़ोस में या कहीं से भी आपके refugees आते हैं तो आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। लेकिन भारत इसका सिग्नेटरी नहीं है, इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो मना कर रही है। आई होप कि जो myanmar रेफ्यूजी से रिलेटेड जो भी क्राइसिस चल रहा है, इशू चल रहा है, वो आपके जो भी डाउट्स होंगे सब कुछ क्लियर हो गया होगा। जाने से पहले यहां पर रेफ्यूजी से रिलेटेड ही एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। UNHRC, that is United Nation Human Rights जो काउंसिल है, उनके द्वारा कई सारे आंकड़े जारी किए गए हैं। उसी के बेसिस पर दो स्टेटमेंट मैंने दिया है रेफ्यूजी से रिलेटेड। क्या आप मुझे बता सकते हो? बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है कि मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.